नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal पटेल और आज हम देखेंगे 8 फरवरी सोमवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ क्या लगी। सबसे पहले उत्तराखंड में glacial lake outburst flood, glacial सरोवर के टूटने से आई बाढ़ उत्तराखंड के Chamoli district में, जिसके चलते ऋषिगंगा नदी में बाढ़ आ जाती है। नंदा देवी नेशनल पार्क में कुछ तबाही, जोशीपुरा नाम की एक जगह के पास ब्रिज और टनल में तबाही, कई लोग मर गए, बाढ़ में बह गए। हालांकि साइंटिस्ट की इसमें एक राय नहीं है कि ये तबाही हुई कैसे, क्या ग्लेशियल लेक खुद टूट गया या कहीं पर्वत से एवलांच मतलब हिमशिला का स्खलन हुआ जिससे कुछ ये सब आ गया, तो वो अभी जाकर चेक करेंगे, एक दो दिन बाद पता चलेगा। कई बार ये होता है कि ग्लेशियल लेक वो सरफेस पे नहीं होते, वो ग्लेशियल के अंदर बर्फ़ की वो शिला के अंदर ही पूरा एक सरोवर हो तो सैटेलाइट मैपिंग में पता नहीं चलता। तो ऐसे कई सारे अंडरग्राउंड ग्लेशियल लेक उत्तराखंड में हो सकते हैं, उसमें से कुछ टूटा, प्रिडिक्ट करना मुश्किल। हालांकि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, लेह लद्दाख, जम्मू कश्मीर, वहाँ पर लैंडस्लाइड्स, फ्लड्स, एवलांच ये सब होता है क्योंकि उनकी टेरेन और प्लेट्स और जियोलॉजी उस किस्म की है। लेकिन मनुष्यों की इसमें डिज़ास्टर वल्नरेबिलिटी या मनुष्यों के कारण ये डिज़ास्टर्स की फ्रीक्वेंसी क्यों बढ़ रही है, उसकी दो तीन प्रमुख कारण क्या है। पहला है क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, जिसके चलते ग्लेशियर पिघलना शुरू हो जाए। दूसरा, उत्तराखंड में कई जगह पर डैम्स बनाए जा रहे हैं, माइंस, हाईवे, होटल बनाए जा रहे हैं, जिसके चलते वो अर्थ मूवर मशीनरी पूरा दिन कुछ खुदाई करती रहे और नीचे ज़मीन और सॉइल की सब कॉम्पोजिशन पर असर होती रहे। डायनामाइट का भी उपयोग होता है ब्लास्ट करके पूरा टनल खोदने के लिए। तो इन सब के चलते डिज़ास्टर वल्नरेबिलिटी एंड फ्रीक्वेंसी पहले से ज़्यादा बढ़ रही है। ऐसे डिज़ास्टर का मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं या फिर और कुछ इसके ज्योग्राफी के मुद्दे, वो तो अभी इंडियन एक्सप्रेस थोड़े दिनों में इसकी एक्सप्लेन सीरीज़ बनाएगा तो हम बेहतरी से पढ़ेंगे। पेज वन पर दूसरे समाचार हैं, role of diaspora mains paper two के लिए। याद करो, याद करो कुछ महीने पहले कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने चिंता जताई थी कि भारत में किसानों का आंदोलन चल रहा है। अभी अमेरिका में भी भारतीय मूल के सांसद जो अमेरिकी कांग्रेस यानी अमेरिका की संसद में हैं, उन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया जिसे हम कहें कॉकस। तो ऐसा ये इंडियन कॉकस, उसके ये प्रतिनिधि भारत के एम्बेसडर से मिले और उनको बताया कि भारत में डेमोक्रेसी का अनुपालन हो, उसका आप ख्याल रखिए। मतलब उनके खुद के घर में डोनाल्ड ट्रंप के समर्थक अमेरिकी संसद में धमाल करते हैं, वो सब एक बाजू, और भारत की डेमोक्रेसी सुरक्षित रहे उसकी चिंता हो रही है। कारण हमने पहले भी पढ़े थे, डायस्पोरा, भारत की पंजाबी डायस्पोरा जो इंग्लैंड में है, कनाडा में है, यूएसए में है, उनके वोट्स को खुश रखने के लिए ऐसे बयान आते रहते।
तो एक दो लाइन में डायस्पोरा के चलते भारत की डेमोक्रेसी पर विदेशी ताकतें कमेंट्री करना शुरू करें, ऐसा माहौल बन रहा है। उसके बाद पेज टू अनुसंधान में कुछ काम का नहीं, पेज थ्री स्टेट स्पेसिफिक समाचार में काम का नहीं, पेज फोर मित्रों गुजरात का जुडिशियल कैपिटल बोल सकते हैं अहमदाबाद, क्योंकि वहाँ पर हाई कोर्ट बैठती है। गुजरात का एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल बोल सकते हैं गांधीनगर, क्योंकि वहाँ पर मिनिस्टर और सचिवालय के लोग बैठते हैं। तीसरा है गुजरात का कल्चरल कैपिटल वडोदरा। ये वडोदरा के कल्चर के बारे में हमने पहले भी कुछ समाचार देखे थे। एक बार एक आदमी को सपना आ गया जहां देवी माँ ने उसको आदेश दिया था, इसलिए वो दूसरे दिन जाके मगरमच्छ को परेशान कर रहा था और पुलिस ने उसे पकड़ लिया। दूसरा भी केस हमने देखा था, एक आदमी अपना पालतू कुत्ता लेके जा रहा था, उसने किसी के घर के सामने शौच किया और दंगा शुरू हो गया और पंद्रह लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। अभी आज तीसरा समाचार आया है, वडोदरा की Maharaja Sayajirao university, MS university में किसी ने यूनिवर्सिटी के लेटर हेड का कुछ फोटोशॉप करके एक सर्कुलर जारी किया, जिसमें ये लिखा है कि जितनी सिंगल गर्ल्स हैं उन्होंने कम से कम एक बॉयफ्रेंड रखना होगा और यूनिवर्सिटी में प्रूफ जमा करना होगा, तभी उनको क्लास अटेंड करने दिया जाएगा। और ये चीज़ सोशल मीडिया में वायरल हो गई, यहाँ तक कि गुजरात स्टेट के एजुकेशन मिनिस्टर ने सफाई देनी पड़ी कि ये सब फेक न्यूज़ हैं और साइबर क्राइम पुलिस जांच कर रही है। हाँ, तो ये एग्ज़ाम के लिए किधर काम का है मित्रों? ये सभी समाचार सीधे काम के नहीं होते, लेकिन आप उसका मंथन करें तो आपको दूसरे एंगल दिखने लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये एमएस यूनिवर्सिटी, उसमें फाइन आर्ट्स डिपार्टमेंट, वैसे वहाँ से काफ़ी स्टेट लेवल के मशहूर पेंटर्स भी पैदा हुए और आजकल ये फाइन आर्ट्स में एडोब के ये फ़ोटोशॉप और दूसरे ऐसे ड्राइंग सॉफ्टवेयर, कोरल ड्रॉ वगैरह की मदद से पेंटिंग बनाने का सब सिखाते हैं। तो टेक्नोलॉजी का ये पॉजिटिव उपयोग, लेकिन उधर ही हम देख सकते हैं कि ऐसे ये सब सॉफ्टवेयर का गलत उपयोग करके लोग ऐसे फेक सर्कुलर और स्क्रीनशॉट भी बना सकते हैं और फिर फेक न्यूज़ फैलाई जाती है। मतलब टेक्नोलॉजी अपने आप में अच्छी या बुरी है कि नहीं, उसका मूल्यांकन करते वक्त हमने व्यक्ति का चरित्र कैसा है, character of a person also matters. Adobe Photoshop, Corel Draw वगैरह से कोई अच्छे चित्र भी बना सकता है, देशभक्ति के पोस्टर भी बना सकता है, या ऐसा सब फालतूगिरी भी कर सकता है। आगे बढ़ते हैं पेज फाइव, उत्तराखंड डिजास्टर के समाचार जो हमने आगे देख लिए। मुंबई में छत्रपति शिवाजी महाराज का मेमोरियल अरेबियन सी में बनाया जाएगा। वहाँ तक पहुँचने के लिए एक अंडर सी मेट्रो रेल, समंदर के नीचे से जो जाए ऐसी ट्रेन बनाई जाएगी, लेकिन वो जब फाइनलाइज होए तो प्लेसेस न्यूज़ वगैरह में देखेंगे। Sri Lanka में एक सोलर और विंड प्रोजेक्ट बनाने का काम चाइनीज़ कंपनी को दिया गया और वो ऐसा एरिया है जो तमिलनाडु से हार्डली 45 किलोमीटर दूर ही है। अभी ऐसा करके I D S A, RajyaSabha TV और दूसरे आशिक टाइप के लोग जो इस गलतफहमी में रहते हैं कि क्योंकि वो इंडियन फॉरेन सर्विस को फर्स्ट टिक दे रहे हैं, फर्स्ट प्रेफरेंस, तो UPSC का 45 मिनट का इंटरव्यू सिर्फ उसको इंटरनेशनल रिलेशन ही पूछेंगे। ऐसी गलत फहमी में जीने वाले लोग इसमें घुस जाके बहुत तैयारी करते हैं। उन सबको मैं इतनी सलाह दूंगा, इंटरनेट पे सर्च करो टॉपर्स इंटरव्यू। पुराने टॉपर्स उसमें से ऐसे जिन्होंने आईएफएस को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया था, उनकी आप इंटरव्यू ट्रांसक्रिप्ट पढ़े, भाई आधे पौने घंटे के इंटरव्यू में भले आपका आईएफएस फर्स्ट प्रेफरेंस हो, हार्डली उस पर तो मे बी फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स की चर्चा होगी, बाकी आपको और भी पूछा जाता है, General Studies, Current Affairs, national issues, hobbies, graduation. तो घुस मत जाओ, आगे बढ़ो। इंटरनेशनल रिलेशन का ही नाम लिया है। प्रेसिडेंट बिडेन उनकी एक नई स्पीच में ये कहा कि अमेरिका की विदेश नीति, फॉरेन पॉलिसी, और अमेरिका की घरेलू नीति यानी डोमेस्टिक पॉलिसी के बीच कोई भेद रेखा नहीं है। No longer any bright line of separation between this, क्योंकि जो भी हम फॉरेन पॉलिसी में इनिशिएटिव लेंगे वो अपने अमेरिकन वर्किंग फैमिलीज या मिडिल क्लास फैमिलीज़ का ख्याल रखते हुए ही लेंगे। अभी इसको आप सोचिए, फॉरेन पॉलिसी बनाएंगे लेकिन ऐसी जिसमें अमेरिकन मिडिल क्लास का ख्याल रखा जाए। दूसरे शब्दों में कि अमेरिकन वर्कर्स का जो जॉब लॉस होता है सब ची-, चीन और भारत और दूसरी जगह आउटसोर्सिंग में काम चला जाता है, उसके खा-, खिलाफ हम लड़ेंगे। तो भाई ये तो वही बात हुई जो डोनाल्ड ट्रंप कह रहे थे, अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी। तो प्रेसिडेंट बिडेन जो कि अभी तो मैं क्लाइमेट चेंज वाला अग्रीमेंट पेरिस डील में वापस शामिल हो जाऊंगा, मैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में वापस मेंबर बन जाऊंगा, ये सब माइग्रेंट्स को ब-, अमेरिका में आने दिया जाएगा, ऐसी सब मीठी मीठी बातें कर रहे हैं। लेकिन जब वापस से चुनाव आएंगे उनकी लोकसभा यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में और राज्यसभा यानी अमेरिकन सेनेट में, तो उस वक्त ये वापस से क्या वही टाइप का राग आलाप के ट्रंप नीति चलाएंगे कि नहीं, चिंता का विषय। हालांकि कॉलम में ये लिखा गया है कि जो बिडेन की ऐसी अगर नीति बनेगी भी तो वो चीन और रशिया के खिलाफ ज़्यादा टारगेट करेगी, भारत को थोड़ा कम टारगेट करेगी, क्योंकि चीन को काउंटर करने के लिए भारत की ज़रूरत होगी उन्हें। तो भारत के लिए फॉरेन पॉलिसी में अभी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि जल्द से जल्द अमेरिका के साथ strategic deals, trade deals, tax related agreements, ये सब पर जल्द से जल्द समझौता और हस्ताक्षर किए जाएं। तो पेज सिक्स का ये पहला कॉलम हमने जाना। उसके बाद वाले जितने कॉलम हैं कुछ काम के नहीं। एक है जम्मू कश्मीर में फोर जी इंटरनेट वापस शुरू हुआ, वो तो कल ही देख लिया था। नए Budget में क्या अच्छा बुरा उसकी बड़ी कॉलम, नया जानने को कुछ नहीं। किसान आंदोलन की तीसरी कॉलम काम की नहीं। पेज सेवन पे चलें, एक है विक्रम सिंह मेहता की कॉलम अमेरिकन पॉलिसी के बारे में, लेकिन उसमें वही घूम फिर के बातें जो अभी हमने देखा। उसमें वो पुराना पुराना कि हेनरी ट्रूमन और आइजनहोवर और निक्सन की पॉलिसी क्या थी, भाई इतनी लंबी चौड़ी जो हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव है एग्ज़ाम के लिए काम का नहीं। अगर आप UPSC में 2013 से जो नया mains का सिलेबस आया है उसमें mains पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशन पूछते हैं, आप प्रश्नों को उठा के देखिए, मैक्सिमम वर्ड लिमिट 250 वर्ड्स, और उसमें भी जो पूछा जाता है मॉडर्न कंटेम्पररी इशू, तो आप एक दो तीन चार करके कि ड्वाइट आइजनहोवर और कैनेडी और जॉनसन और निक्सन और जिमी कार्टर और रोनाल्ड रेगन ने क्या किया था। मित्रों ज़रूरत से ज़्यादा ज्ञान दिमाग में आ जाए तो वो अमृत नहीं जहर बन जाता है, तो छोड़ो इसे।
आगे बढ़ो। पेज सेवन पर दूसरी कॉलम है राजमोहन गांधी। इसका नाम देखते ही ये कॉलम छोड़ देनी है, क्योंकि मैं कई हफ्तों से देख रहा हूँ ये आदमी कहीं घूम फिर के इतनी बात आती है कि अमेरिका में ट्रंप समर्थक और भारत में ये V H P, R S S, Modi समर्थक, हिंदुत्व, नेशनलिज्म। भाई ये एग्ज़ाम के लिए ये कुछ काम का नहीं जो ये साहब चर्चा कर रहे हैं, पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं, आगे बढ़ो। तीसरी कॉलम है एम एस साहू, जो कि insolvency and bankruptcy board of India I B B I, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स के नीचे की एक स्टैट्यूटरी बॉडी यानी वैधानिक संस्था है, उसके चेयरमैन एम एस साहू की कॉलम। तो स्वाभाविक उन्होंने क्या लिखा होगा कि ये इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड बहुत ही अच्छा हो रहा है और ये ये डेटा है। हालांकि इसमें नया जानने लायक कुछ नहीं जो हमने पिछले साल win twenty C S P series में पढ़ा था कि इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड आने से बड़े-बड़े उद्योगपतियों का एरोगेंस कम हो गया है, क्योंकि पहले वो ये सोचते थे कि हम लोन वापस नहीं करेगी तो कौन क्या उखाड़ लेगा, लेकिन इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड में एक बार अगर केस चला जाए तो उसका कुछ टाइम लिमिट होता है कि 330 दिन के भीतर ही केस को ख़त्म करना होगा, नहीं हो पाए तो वो बिजनेस कंपनी की नीलामी हो जाएगी वगैरह। तो अब सब बिजनेसमैन सिंसियर हो गए हैं और नियमित रूप से अपना लोन भरते हैं, तो कॉरपोरेट बिहेवियर हैज़ चेंज्ड। और एक दूसरा कानून था सरफाइसी एक्ट, उसकी तुलना में इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड में रिकवरी ज़्यादा हो रही है वगैरह, वही घूम फिर के बातें एम एस साहू ने की है। तो नया पढ़ के इसमें जाने लायक कुछ नहीं। आगे बढ़ो, पेज एट राशि भविष्य काम का नहीं। पेज नाइन नेशनल पॉलिटिक्स में आप जानते हैं साल में जो पहली बार संसद सदन होता है तो वहाँ पर प्रेसिडेंट का एड्रेस, राष्ट्रपति भाषण और उसके बाद Motion of Thanks, आभार प्रस्ताव, और उसमें विपक्ष वाले अपने कुछ अमेंडमेंट्स डाल सकते हैं। तो करके कुछ 204 अमेंडमेंट्स डाले गए हैं। क्या ये प्रेसिडेंट एड्रेस कब होता है, Motion of Thanks क्या चीज़ है, दूसरे कौन कौन से मोशन, ये सब लक्ष्मीकांत की किताब से आप पढ़ लीजिए। अभी इस केस में ये जो पूरा नेगेटिविज्म चल रहा है कि Motion of Thanks में अर्नब गोस्वामी की व्हाट्सएप चैट से लेके किसान आंदोलन का ये मुद्दा जोड़ो नहीं जोड़ो, भाई ये जो day to day politics type का समाचार होता है उसमें बहुत दिमाग खर्च करने का एग्जाम के लिए फ़ायदा नहीं। आगे बढ़ो। आंध्र प्रदेश के चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद किसी आश्रम के उद्घाटन में गए और वहाँ कुछ स्पीच दी, लेकिन वो तो एक आध लाइन में ही जानने लायक कि learning is a continuous process, no one should think they have mastered everything. खैर ये तो हम पहले से ही जानते हैं, तो नया इसमें कुछ है नहीं। बाकी तो वही किसान कांग्रेस तृणमूल चल रहा है। मित्रों, इंडियन एक्सप्रेस में उनकी वेबसाइट पर एक कोविड ट्रैकर होता है, कितने केस बढ़े, साथ ही साथ उन्होंने दो तीन और लगाने थे। एक तो नेपाल में धमाल जारी की नहीं, म्यांमार में धमाल जारी की नहीं, भाषण चार में रेफ्यूजी को भेजा कि नहीं, और चौथा ट्रैकर उन्होंने लगाना चाहिए कि मुन्नावर फारूकी को बेल मिला कि नहीं, क्योंकि दुनिया में न्यूज़ लिखने के लिए और कोई मुद्दे बचे ही नहीं है। आगे बढ़ो। Page ten explain series, Karnataka में लिंगायत समुदाय के लिए आरक्षण और उसमें भी कुछ सब कोटा वगैरह की पूरी चर्चा।
ये एक्सप्लेन सीरीज़ आपने पढ़नी चाहिए अगर दो बातें आपको लागू हो रही है। पहला, आप कर्नाटक स्टेट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, या दूसरा, आप कर्नाटक से बिलोंग करते हैं और UPSC के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, then you should apply the brain in this matter. बाकी जहाँ तक General Studies का मामला है, कॉमन थीम्स पता होने चाहिए। कर्नाटक में लिंगायत समुदाय, महाराष्ट्र में मराठा समुदाय, गुजरात में पटेल समुदाय, नॉर्दर्न इंडिया में जाट समुदाय, ये सब लोग अपने लिए Reservation क्यों मांग रहे हैं। कुछ महीने पहले ही इंडियन एक्सप्रेस में ही क्रिस्टोफी जेफरे लॉट ने एक कॉलम में सब कुछ एक बार में ही समराइज़ कर दिया था। मुद्दा ये है, ये जितने भी अभी मैंने आपको समुदाय गिनवाए, इन सब में कॉमन चीज़ क्या है, खेती बाड़ी करते हैं, एग्रीकल्चर कम्युनिटीज़। हालांकि उनकी मॉडर्न जनरेशन ने कॉलेज ग्रेजुएशन कंप्लीट किया और वो भी सेल्फ फाइनेंस कॉलेज के अंदर, क्योंकि सरकारी कॉलेज तो धीरे धीरे वैसे भी कम हो रही। तो हज़ारों लाखों रुपए की फ़ीस भरने के बाद भी, ग्रेजुएट होने के बाद भी कोई ढंग की मिनिमम वेजेस भी न मिलती हो, न्यूनतम वेतन भी नहीं मिलता प्राइवेट सेक्टर जॉब्स में, तो स्वाभाविक है युवाओं में आक्रोश बढ़ता है। और फिर उसी के साथ ये राजनीति को जोड़ते हुए सब जगह अलग-अलग Reservation की डिमांड। इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? Reservation जो मांगा जा रहा है, एक है कि एजुकेशन इंस्टीट्यूट में, क्योंकि प्राइवेट स्कूल कॉलेज की फ़ीस बहुत महंगी है तो फी रेगुलेशन होना चाहिए, और दूसरा गवर्नमेंट जॉब में Reservation. हालांकि आप सोचिए सब लोगों को तो नौकरी मिल नहीं सकती क्योंकि number of seats are limited, तो गवर्नमेंट ने प्राइवेट सेक्टर में जॉब्स बढ़े, और वो भी ऐसी कि जहाँ पर मिनिमम वेजेस या उससे ज़्यादा जॉब्स मिल, सैलरी मिलती हो, सोशल सिक्योरिटी, पेंशन, इंश्योरेंस वगैरह की सुविधा हो, वो सब करना ज़रूरी। अदरवाइज़ अपना डेमोग्राफिक डिविडेंड चला जाएगा, युवाओं में सोशल अनरेस्ट बढ़ेगा। ये इतनी चर्चा, और आगे थोड़ा कॉन्स्टिट्यूशन में Reservation के बारे में क्या है, सुप्रीम कोर्ट के एक दो नोटेड जजमेंट, और ये जस्टिस जी रोहिणी का जब रिपोर्ट आ जाए ओबीसी सब कैटेगराइजेशन के बारे में, उतना पढ़ लिया तो मतलब समझिए दिमाग खर्च जो करना हो ए फोर साइज़ का एक आगे का पेज और दूसरा हाफ पेज, इतना अपने पास कंटेंट हो तो घूम फिर के सब कुछ डिपेंडिंग ऑन द कॉन्टेक्स्ट लिख सकते हैं। बियॉन्ड that जितना भी ज़्यादा एक्स्ट्रा नॉलेज दिमाग में आ जाए वो अमृत नहीं, वो जहर है। तो आगे बढ़ो। दूसरी एक्सप्लेन सीरीज़ कोरोना के बारे में, जहां डॉक्टर अमित दत्त ने यह कहा है कि ग्राफ के हिसाब से तो ऐसा दिखता है कि नए एक्टिव केस की संख्या भारत में कम हो गई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कंप्लीट अनलॉकडाउन कर देना चाहिए, क्योंकि ऐसा तो ब्राज़ील, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड में भी हुआ था कि अचानक ग्राफ गिर गया था तो वो लोग मौज में आ गए और सब अनलॉक कर दिया, फिर वापस से केस इतने बढ़ गए कि वापस कंप्लीट शटडाउन करना पड़ा। इसलिए संयम रखना चाहिए। और दूसरा, जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट कंप्लीट करना चाहिए ताकि भारतीय लोगों का जीनेटिक स्ट्रक्चर क्या है और फिर उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ कनेक्ट करके ये वाला वायरस आएगा तो ऐसा म्यूटेशन हो सकता है, उसके खिलाफ ऐसी वैक्सीन हो सकती है, जल्दी जल्दी रिसर्च हो सके। खैर पूरी सीरीज़ पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं, जो जिस्ट था वो अभी हमने देख लिया। तीसरी एक्सप्लेन सीरीज़ है आसाम के अंदर प्लेसेस इन न्यूज़ में याद करो, एक तो जेरेंगा पोथार, कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था कि वहाँ पर सत्रहवीं सदी में अहोम डायनेस्टी की राजकुमारी जॉयमती ने बलिदान दिया था, तो मिडाइवल हिस्ट्री। और दूसरा आज जो हम जान रहे हैं असम का Dhekiajuli, जिसे शहीदों का शहर या नगर भी कहा जाता है, क्योंकि क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान, हिंद छोड़ो आंदोलन के दौरान यहाँ काफ़ी सारे लोग शहीद हुए थे, एक बारह साल का बच्चा भी शहीद हुआ था वगैरह। आसाम के ये प्लेसेस इन न्यूज़ क्यों चर्चा में, क्योंकि कुछ चुनाव आने वाले हैं तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ये दो सिटी में थोड़े थोड़े दिनों में विजिट उन्होंने की है। आगे बढ़ते हैं page eleven, former vice president Hamid Ansari की book by many a happy accident, ये किताब का नाम तो थोड़े दिन पहले ही पढ़ लिया था। मित्रों, सामान्य रूप से जैसे भी कोई नई फिल्म आती है तो फिल्म स्टार अलग-अलग टीवी और रेडियो शो में जाके उसका प्रचार करते हैं। उसी तरह ये बड़े आदमी जब अपनी नई किताब लिखते हैं, चाहे वाइस प्रेसिडेंट हामिद अंसारी हो या फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन एन के सिंह, तो किताब लिखिए उसके बाद वो न्यूज़पेपर में जाके ऐसे बड़े-बड़े इंटरव्यू दिया करते हैं ताकि उस बहाने लोगों को पता चले किताब आई है और उसको खरीदें। तो इसमें उनके क्या-क्या विचार हैं सब लिखे हैं, वक्त हो तो आप पढ़ सकते हैं, बाकी कुछ लूट जाने वाला नहीं। पेज ट्वेल्व वर्ल्ड समाचार में कुछ काम का नहीं, वही सब नेपाल, म्यांमार, ईरान चल रहा है। अमेरिका का एक डिप्लोमेट जॉर्ज शल्ट्स, जो कोल्ड वॉर एंड करने में उसने काफ़ी अग्रिम भूमिका दी थी, देहांत हुआ। हालांकि अपनी एग्ज़ाम के लिए फिर भी ये इतना काम का नहीं, even for the non I S exam. मित्रों, एक हेनरी किसिंजर नाम का बड़ा अमेरिकन डिप्लोमेट, जो कि ये कोल्ड वॉर, वियतनाम वॉर, ये सब के साथ नाम जुड़ा था। हाँ, तो वो वर्ल्ड एसोसिएशन ठीक है, जॉर्ज शल्ट्स उतनी बड़ी चीज़ नहीं। So even for non I S exam I don't think it is greatly important, सिवाय कि अगली एक आध परीक्षा में पूछा जाए तो फिर हम ऐसा देखना शुरू करेंगे, अभी तो काम करने आगे बढ़ो। पेज थर्टीन Economy. अभी थोड़े दिन पहले जो मैंने Budget वीडियो बनाया था उसमें हमने पढ़ा था Strategic Disinvestment, यानी कि Privatisation, सरकारी कंपनी को प्राइवेट सेक्टर को बेच दो, जिसमें सरकार ने एक नई पॉलिसी बनाई है कि स्ट्रेटेजिक और नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स, और जो नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स होंगे उसमें सभी सरकारी कंपनियों का Privatisation कर देंगे। उसके बाद कई लोग कॉलम में उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं, सोशल मीडिया में मीम्स घूम रहे हैं कि ये तो सरकार फैमिली सिल्वर बेच रही है। अंग्रेजी में ये शब्द प्रयोग होता है सेलिंग द फैमिली सिल्वर, उसका मतलब क्या है? आपका परिवार इतनी आर्थिक संकट में आ जाए कि घर में जो चांदी के बर्तन हैं वो भी आपने बेच देने पड़े, ऐसी मतलब कंगाल परिस्थिति हो गई है। तो फाइनेंस मिनिस्टर ने स्पष्ट किया कि ये कोई हम फैमिली सिल्वर बेच रहे हैं ऐसा कहना गलत है, क्योंकि ऑलरेडी ये सब जो सरकारी कंपनियां हैं वो काफ़ी लॉस में जा रही है। तो क्या आप ऐसा चाहते हैं कि हम टैक्स पेयर का सारा पैसा उसमें और लगाते ही लगाते ही रहे, उसकी क्या कोई अकाउंटेबिलिटी तो है नहीं। तो ये सब आईसीयू यूनिट में पड़े, इनको हम लोग बेच रहे हैं। और ये जो Privatisation हो रहा है ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है। नरसिम्हा राव ने भी किया था, अटल बिहारी वाजपेयी ने भी किया था, लेकिन उनके ज़माने में जो अप्रोच था वो था पीसमील अप्रोच। पीसमील अप्रोच मतलब एक एक करके कि आज उनको लगे ये वाली कंपनी बेचनी है, कल उनको लगे ये वाली कंपनी बेचनी है। लेकिन पीसमील अप्रोच में प्रॉब्लम ये होता है कि हर बार आप जब एक गवर्नमेंट कंपनी बेचने के लिए जाएँ तो ऑपोजिशन पार्टी, मीडिया उस पर पूरा दिन क्रिटिसाइज़ करता रहता है, तो सरकार का काफ़ी सारा टाइम उनके जवाब देने में ही चला जाता है। तो अब ऐसा हर एक कंपनी का Privatisation करो और कंट्रोवर्सी चलती रहे, उसकी जगह सरकार ने खुद ही बोल दिया कि सबका ही Privatisation नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर में होगा, तो ऐसी सभी कंपनियों को बेच ही देंगे, ताकि जितना भी हंगामा होना वो एक बार हो जाए और फिर अगले पाँच साल तक जितना बेचते रहें बेचते रहें, क्योंकि ये तो मतलब एक अब पॉलिसी के रूप में ही इसको अपना लिए जाएगा। Economy में दूसरे बड़े समाचार हैं, नीति आयोग ने जयपुर के एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को बोला आप एक रिपोर्ट बना के हमको दो, economic impact of judicial decisions and Juidicial Activism. ये supreme court, high court, national green tribunal कोई जजमेंट देती है, उससे आर्थिक असर क्या होती है उसका संशोधन हमें बताइए। जैसे कि अगर सुप्रीम कोर्ट पटाखों पर किसी प्रकार के प्रतिबंध लगाए या सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर या माइनिंग पर प्रतिबंध, तो स्वाभाविक है उससे पॉल्यूशन कंट्रोल में फ़ायदा तो है, लेकिन सामने कॉस्ट बेनिफिट के रूप में भारत देश के जीडीपी को कितना नुकसान, या उन सब सेक्टर की जो कंपनियां थी उन्होंने बैंकों से लोन लिया था वो वापस नहीं चुका पाएंगी अब क्योंकि धंधा ही ठप हो गया, तो उसका कितना आर्थिक नुकसान, उसका कुछ एनालिसिस दो। उसी तरह कुछ एक बार जजमेंट आया था कि हाईवे पर चलने वाली शराब की दुकानों को बंद कर दिया जाए या कि हाईवे पर चलने वाले होटल में शराब नहीं बेची जाए, तो स्वाभाविक है उससे रोड एक्सीडेंट कम होंगे, रोड सेफ्टी तो बढ़ेगी, लेकिन सामने राज्य सरकारों को लिकर पे जो टैक्स मिलता है, स्टेट एक्साइज और स्टेट वैट ऑन लिकर, उसमें कितना नुकसान, तो इस टाइप का सब इकोनॉमिक इम्पैक्ट का हमको एनालिसिस दीजिए। ऐसा कुछ साल पहले Economic Survey ने भी कहा था कि जुडिशियल डिसीजन के चलते Economy को कुछ बार जो चुनौतियां आती हैं तो जुडिशियल ओवररीच से बचना चाहिए, मतलब जो काम सरकार का है एग्जीक्यूटिव शाखा का वो जुडिशरी ने नहीं करना चाहिए वगैरह। तो मेंस पेपर टू में वो जो मुद्दा है सेपरेशन ऑफ पावर्स, सोचने लिखने के मुद्दे, हालांकि ये रिपोर्ट अभी आया नहीं, जब आएगा तो और आराम से देखेंगे। तीसरा समाचार ब्रिटेन से। जैसे भारत में हमारी फिजल डेफिसिट बहुत ज़्यादा बढ़ गई कोरोना के चलते, ऐसा ही इंग्लैंड में भी हो रहा है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे ज़्यादा फिजल डेफिसिट वाला Budget शायद मार्च महीने में वो पेश करेंगे। कुछ लीक हुए ईमेल से पता चला कि बोरिस जॉनसन का प्लान ये है कि कोरोना के दौरान जिन कंपनियों को अप्रत्याशित रूप से मुनाफा हुआ, अनप्रेसिडेंटेड प्रॉफिट्स, जैसे वो ऑनलाइन ग्रॉसरी, ई लर्निंग वाले, उन पर एक अलग से टैक्स लगाएंगे जिसका नाम होगा Excessive Profit Tax, ताकि उनसे ढेर सारा टैक्स में पैसा आए तो ये फिजल डेफिसिट थोड़ी कंट्रोल में रहे। मित्रों, थोड़े दिन पहले हमने वो इंग्लैंड की एक एनजीओ ऑक्सफैम का भी रिपोर्ट देखा था और उसमें सब ऐसी ही बातें थी कि इनइक्वालिटी बढ़ रही है और कुछ लोगों का संपत्ति कोरोना के दौरान पहले से भी इतने गुने ज़्यादा बढ़ गई है। तो वापस से रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, संसाधनों का पुनर्वितरण वो कैसे हो सकता है? सरकार ने ऐसे सब लोग जो बहुत ज़्यादा पैसा कमा गए उन पर थोड़ा और ज़्यादा टैक्स लगाना चाहिए और नीचे डालना चाहिए। इंग्लैंड का Budget अपनी एग्जाम के लिए काम का नहीं, लेकिन ये सब क्या है, मेंस पेपर थ्री में ही मुद्दा है रिसोर्स मोबिलाइजेशन एंड बजटिंग, तो उधर से ये सीख के हम कर सकते हैं ऐसा सब लिखने बोलने के मुद्दे। How to control the fiscal deficit, तो एक तो मुद्दा अभी हमने पढ़ा कि ये लॉस मेकिंग गवर्नमेंट कंपनियों का Privatisation कर लो ताकि वहाँ पर जो खर्चा है वो कम हो जाए। और दूसरा ये भी सोच सकते हैं कि प्राइवेट सेक्टर की ऐसी कंपनियाँ जो कोरोना में बहुत पैसा कमा गई उन पर एक अलग से एक बार में Excessive Profits Tax लगा वगैरह। भारत के नए Budget में बात की गई Vehicle Scrapping पॉलिसी, यानी आपके पास पंद्रह साल बीस साल पुराना कोई वाहन है तो आपने वॉलेंटरी यानी स्वैच्छिक रूप से उसका फिटनेस टेस्ट कराओ कि उसमें ब्रेक और इंजन और पॉल्यूशन वो सब कैसा है, और उस हिसाब से अनफिट व्हीकल को आप खुद से ही कबाड़ी में स्क्रैपिंग के लिए भेज दो। अगर आप ऐसा करेंगे तो सरकार आपको टैक्स सब्सिडी वगैरह में कुछ रियायतें देंगी जब आप नया ब्रांड न्यू व्हीकल खरीदे। ऐसी कुछ पॉलिसी बनने वाली है। इससे दो फायदे होंगे, एक तो जो पुराने व्हीकल तो आप जानते हैं उसमें तो पुराने इंजन होंगे तो एयर पोल्यूशन तो वो अब कम हो जाएगा, और दूसरा कि आप नया व्हीकल खरीदेंगे ऑटोमोबाइल सेल्स को बढ़ोतरी मिलेगी, उस हिसाब से जीडीपी जॉब क्रिएशन के फ़ायदे, और वहाँ पर भी इलेक्ट्रिक व्हीकल को हम लोग और एनकरेज करें और फिर वही वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल की इंडस्ट्री डेवलप हो जाए तो हम अफ्रीका में भी अपना एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Assemble in India, make in India वगैरह सब चिकनी चुपड़ी बातें। पेज थर्टीन में इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं वो एग्जाम के लिए काम की नहीं। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने वेस्ट बंगाल में कोई Dobhi Durgapur natural gas pipeline 348 kilometres की बनाई। मित्रों अभी जो चुनाव आने वाले तो ये आसाम वेस्ट बंगाल रोज़ नया कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट उद्घाटन होते रहता है। और जहाँ तक गैस पाइपलाइन की बात है, इंटरनेशनल लेवल की हो कि वो Turkmenistan, Iran, Pakistan, India pipeline या ऐसी बड़ी चीज़ तो पता होना चाहिए। ये तो छोटे-छोटे वो तो कनेक्शन इधर से उधर बनते ही रहते हैं। ठीक है, स्टेट सर्विस की तैयारी करें तो आप कर सकते हैं। एक हद से ज़्यादा UPSC में ये सब करें और मान लीजिए पूछ भी लिया जाए तो cost benefit is not so great. आगे बढ़ो। पेज फोर्टीन स्पोर्ट्स में एक ज़माने में भारत के national tennis coach Akhtar Ali, जिन्होंने विजय अमृतराज, लिएंडर पेस जैसे कई बड़ी टेनिस खिलाड़ियों को मेंटर किया था, उनका देहांत नॉन IES एग्जाम के लिए। तो ये था सोमवार का न्यूज़पेपर।